नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन, 1441 Recipes में आपका स्वागत है। विंटर का मौसम चल रहा हो और ऊपर से तुवर की सीज़न, बाजार में तुवर ही तुवर दिखती है। तुवर की ये रेसिपी स्किप नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर गर्मा गर्म तुवर के पकोड़े के साथ टमाटर की चटनी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। हमारे पास यहाँ पर एक कप जितने ग्रीन तुवर के दाने हैं, उसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। पानी गर्म हो गया है, तुवर के दाने ऐड कर लेंगे और 10 मिनट तक हमें पकाना है। 10 मिनट में अच्छे से पक जाएगा। यहाँ पर बॉईल करने के टाइम ही हम टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे ताकि नमक से दाने का टेस्ट आ जाए और जल्द से पक भी जाएगा और नमक के नमक से दाने का कलर भी वैसे के वैसा रहेगा। एक चम्मच जितनी चीनी ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 10 मिनट तक उबाल लेंगे। तब तक हम दूसरी तरफ पैन में दो कप जितना पानी लेंगे। यहाँ पर नाप बहुत ही ज़रूरी है, तो नाप से ही हम पानी लेंगे। उबाल आने देंगे। पानी में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। गैस की फ्लेम स्लो कर लेंगे। पानी में हम आधा चम्मच जितनी हल्दी ऐड करेंगे और एक छोटी चम्मच जितनी हींग पाउडर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच जितना सफ़ेद तिल ऐड करेंगे। एक तरफ हम चलाते जाएंगे। अब हमें मिठास के लिए गुड़ लेना है। गुड़ हमने दो चम्मच जितना लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गुड़ गुड़ को मेल्ट होने तक पका लेंगे। गुड़ मेल्ट हो गया है। दूसरी तरफ तुवर के दाने को पानी से निकाल लेंगे। तुवर के दाने 80% कुक हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे और हरा धनिया ऐड करेंगे। उसकी क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। दो चम्मच जितना हरा लहसुन ऐड करेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट टेस्ट के हिसाब से लेना है। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लेना है और उबाल आने तक पकाना है। उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम स्लो कर लेंगे और चावल का आटा ऐड करेंगे। एक कप जितना लिया है। अच्छे से चलाते जाएंगे और ऐड कर लेंगे। अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा कप जितना ज्वार का आटा मिक्स कर लेंगे। अच्छे से चलाते जाएंगे। गैस की फ्लेम यहाँ पर स्लो ही रखी है। यहाँ पर पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पर हमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब हम इसको स्टीम करेंगे, इसलिए पानी अभी ऐड नहीं करना है। यहाँ पर पैन के नीचे के साइड तवी रख देंगे। तवी पे हम पैन रख रख देंगे ताकि गैस की फ्लेम डायरेक्टली पैन में ना लगे और कवर करके 10 मिनट तक स्टीम होने देंगे स्लो फ्लेम पे। 10 मिनट हो गई है, गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे। आप देख सकते हो अच्छे से स्टीम हो गया है। अब हम इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे। आधा नींबू जितना ऐड करना है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि ज़्यादा ड्राई हो गया है तो आप ऊपर से पानी छिड़क सकते हो। यहाँ पर हमें पानी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कवर करके पैन को ठंडा होने देंगे। हाथों से टच कर सके उतना ठंडा करना है। आटा ठंडा हो जाए तब तक हम दूसरी तरफ चटनी बनाना शुरू करेंगे। तो उसके लिए पैन में एक चम्मच तेल लेंगे। तेल गरम होना शुरू हो गया है। अब हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे और साथ में सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। टेस्ट के हिसाब से तीखी ज़्यादा हो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। दो मिनट तेल में सोटे होने देंगे। एक से दो मिनट हो गई है। हमारे लहसुन और सूखी लाल मिर्च सोटे हो गई है। अब हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर हमने एक नंग लिया है और स्लाइड में कट कर लिया है। सोटे कर लेंगे अच्छे से। यहाँ पर टमाटर को जल से पकाने के लिए ऊपर से टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। नमक से टमाटर जल्दी से अच्छे से पक जाएगा। अच्छे से मिक्स करना है। अब हमें टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाना है कवर करके। दूसरी तरफ आटा चेक कर लेंगे। आटा हम इस तरह से चेक करेंगे। आटा गर्म है लेकिन हाथों से टच कर सकते हैं, उतना ठंडा हो गया है। अब हम हाथ हाथों से आटों को तेल वाला करके आटा घूट लेंगे इस तरह से, जैसे रोटी का आटा गूंथते हैं। आटे को घूट के रेडी कर लिया है। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। अब हम इससे पकोड़े बनाएंगे तो थोड़ा पोर्शन लेंगे नींबू की साइज़ का, आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हो। इसमें क्रैक नहीं आना चाहिए। इस तरह से रोल करना है। इस तरह से रोल को प्रेस करना है और सेट कर लेना है। इस तरह से लोइयाँ बना के प्लेट में रखते जाएंगे।
दूसरी साइड हमारे टमाटर अच्छे से पक गए हैं, आप देख सकते हो मैश हो रहा है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और ठंडा कर लेंगे। ठंडा करके पीस लेंगे। चटनी पीस के रेडी हो गई है, बाउल में निकाल लेंगे। आप ये चटनी को स्टोर भी कर सकते हो। ये चटनी एक बार टेस्ट करके ज़रूर देखना। हमारी लोइयाँ बनकर रेडी हो गई है। अब हम तेल में फ्राई कर लेंगे। अब हम एक एक करके तेल में रखते जाएंगे। हमने तेल पहले से गरम कर लिया था, स्लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है। अभी हमें बिल्कुल भी चलाना नहीं है बबल्स कम होने तक। बबल्स कम हो गई है। अब हम इसको पलट पलट के सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। हमारे पकोड़े सुनहरा हो गया है और बबल पहले से बहुत ही कम हो गई है। अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। हमारे green tuvar ke pakode बनके रेडी हो गया है। साथ में टेस्टी टमाटर और लहसुन की चटनी भी बनके रेडी हो गई है। विंटर की सीज़न है, खाने का मज़ा ही कुछ और है। आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करें, सबको बहुत ही पसंद आएगा। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और फ्रेंड्स कमेंट ज़रूर करें।